Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं राहुल जायसवाल एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस का Lecture video लेकर आ गया हूं दोस्तों, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे सेवन्थ स्टैंडर्ड के लिए साइंस सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर चल रहा था फ्रेंड्स, जिसका नाम है chapter number 4 nutrition in living organisms. आज हम इस पर्टिकुलर चैप्टर का लेक्चर नंबर 3 आपके लिए लेकर आ गए हैं दोस्तों, जो कि अगेन एक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि ये जो लेक्चर नंबर 3 है, आज हम लोग का आखिरी लेक्चर होगा इस चैप्टर का, यानी फाइनली ये जो चैप्टर है हमारा कंप्लीट हो जाएगा। और इसके पहले दो लेक्चर हमने कंप्लीट किया था और उसमें हमने डिस्कस किया था कि जो Nutrition होता है ना वो क्या होता है, कौन से टाइप का होता है, ये हमने देखा था। साथ ही में हमने देखा था दोस्तों कि Nutrition in Living Organism जो चैप्टर का नाम है उसमें दो चीज होते हैं। एक तो होता है आपका लिविंग ऑर्गेनिज्म यानी प्लांट्स, तो जितने भी प्लांट्स के अंदर Nutrition वाले एक्टिविटीज हो रहे थे वो हमने देख लिया था प्रीवियस लेक्चर्स में, जो भी फर्स्ट एंड सेकंड लेक्चर था। आज से हमारा जो लेक्चर शुरू हो रहा है, यानी कि जो तीसरा लेक्चर है और आखिरी लेक्चर है, आज के दिन ही हम लोग पूरा जो nutrition in living organism in case of animals, यानी एनिमल्स में कैसा होता है लिविंग ऑर्गेनिज्म, ये आज देखने वाले हैं। तो वीडियो पूरा देखना, एनिमल्स के बारे में जितने भी Nutrition वाली चीजें हैं सभी पता चल जाएगा आपको और चैप्टर भी हमारा खत्म हो जाएगा। तो ध्यान से देखना, वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ओके, तो चलिए शुरुआत करते हैं। हेडिंग है हमारा Nutrition in animals, ठीक है, एनिमल्स में किस प्रकार Nutrition होता है। तो सबसे पहली बात दोस्तों कि हमारा जो Nutrition का प्रोसेस है, हमने तो समझ लिया था कि Nutrition का मतलब क्या होता है कि जो भी चीज हम खाते हैं उसके बदले में हमें क्या मिलती है दोस्तों, Nutrition मिलती है, ठीक है। अब ये जो Nutrition in animals है ना, इसमें बहुत सारे स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं। तो अगर मैं स्टेप्स के बारे में अगर मैं लिखूं यहाँ पे डायरेक्टली, तो स्टेप्स क्या होता है। सबसे पहले आप कोई भी फूड को क्या करते हो, खाते हो, तो वो जो खाने वाला प्रोसेस होता है ना उसको बोलते हैं इंजेशन। क्या बोलते हैं दोस्तों, इंजेशन। कंफ्यूज मत होना, लोग बोलेंगे इंजेक्शन, इंजेक्शन सुई मारते हैं वो डिफरेंट थिंग है। ये इंजेशन का मतलब क्या होता है, कोई भी फूड हो, चावल दाल जो भी आप खाते हो, इवन वड़ा पाव खाते हो, समोसा खाते हो, जो भी आप खाते हो दोस्तों, उसको एक बार अपने मुंह में एक बार डाल रहे हो, मुंह में रख रहे हो और उसको चबा रहे हो, तो वो जो प्रोसेस होता है ना उसको बोलते हैं इंजेशन, ठीक है। मुंह में डालना, उसको चबाना और उसको स्वैलो करना जब तक वो आपके स्टमक में ना पहुंचे, यानी आपने कुछ चीज लिया, आपके अंदर क्या लिया लिया कुछ खाना खाया आपने, तो वो प्रोसेस को हम लोग क्या बोलेंगे, इंजेशन बोलेंगे। सेकंड प्रोसेस जो इसके अंदर आ जाता है, एक बार इंजेशन हो जाता है दोस्तों, उसके बाद आपके पेट में पहुंच जाता है वो खाना, और उसके बाद शुरू हो जाता है आपका दूसरा प्रोसेस जिसका नाम है डाइजेशन। ये तो सभी को पता होगा, डाइजेशन मतलब जो भी फूड आप खाते हो उसके जो कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल होते हैं वो ब्रेक डाउन होते हैं, यानी कि धीरे धीरे छोटे छोटे टुकड़े में कन्वर्ट हो जाते हैं पेट में, और पेट में जो हमारे एसिड्स प्रेजेंट होते हैं, प्रोटीन्स, एंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं, वो उसके साथ पेट में जाके मिक्स हो जाते हैं और उसमें डाइजेशन प्रोसेस यानी पाचन क्रिया जिसको बोलते हैं हिंदी में, वो यहाँ पे शुरू हो जाता है। और एक बार जैसे ही डाइजेशन हो जाता है, डाइजेशन के बाद होता है दोस्तों एब्जॉर्प्शन। क्या हो जाता है दोस्तों, डाइजेशन के बाद शुरू होता है एब्जॉर्प्शन। अब एब्जॉर्प्शन का बेसिक मीनिंग क्या है कि एक बार आपने खाना खा लिया तो खाना खाने से हम लोग को क्या मिलता है, मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर में बताया था, खाना खाने से हम लोग को न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं, या तो वो कार्बन मिलेगा, सॉरी कार्बोहाइड्रेट्स मिलेगा, या तो प्रोटीन मिलेगा, या तो फैट्स मिलेगा, या तो मिनरल्स और विटामिन मिल सकते हैं, ठीक है, इतने सारे चीज मिल सकते हैं, करेक्ट है। तो हम लोग जो भी खाए Nutrition हम लोग को Nutrition डायरेक्ट नहीं मिला, हम लोग को सबसे पहले Nutrition, न्यूट्रिएंट्स खाया, ये न्यूट्रिएंट्स हमें मिला, और वो न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब कौन करता है, जो हमारे ब्लड्स में वेसल्स होते हैं। तो जैसे हमारे स्टमक में डाइजेशन हो गया, यानी ये प्रोसेस कंप्लीट हुआ, तो वो डाइजेशन करने के बाद हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में जाता है। आपको सभी को पता होगा स्मॉल इंटेस्टाइन में जाने के बाद उसमें माइक्रोविलाइज प्रेजेंट होते हैं, छोटे छोटे हेयर लाइक प्रेजेंट स्ट्रक्चर होते हैं, वो उधर से जो भी न्यूट्रिएंट्स होते हैं इसको एब्जॉर्ब करते हैं, यानी कि अपने पास खींच रहे कहां पे, ब्लड के पास, और ब्लड उसको पहुंचाता है सेल्स के पास जहां पे एनर्जी का प्रोडक्शन होता है। तो ये जो एब्जॉर्प्शन का प्रोसेस है ये ये वाला है जिसमें आपके न्यूट्रिएंट जो है आपके इंटेस्टाइन में से एब्जॉर्ब हो जाते हैं। उसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस क्या है, अभी एक बार एब्जॉर्प्शन हो गया तो उसका यूज भी होगा, यानी असिमिलेशन, ठीक है। तो असिमिलेशन का मतलब होता है दोस्तों कि जो भी आपने न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब किया, अभी ब्लड के पास क्या आ गया, न्यूट्रिएंट्स आ गया, लेकिन इसको यूज भी तो करना है। तो एसिमिलेशन एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें आपके न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब होते हैं ब्लड के पास, ब्लड उसको लेके जाता है सेल्स के पास, और सेल में जाके होता है रिएक्शन, किसका किसका, न्यूट्रिएंट्स का और ऑक्सीजन का। और न्यूट्रिएंट्स और ऑक्सीजन दोनों जब रिएक्ट करते हैं तब बनता है हमारे बॉडी में एनर्जी। तो वो जो एनर्जी मेकिंग प्रोसेस होता है ना, उसी को हम लोग बोलते हैं एसिमिलेशन, ठीक है। यूटिलाइज करना, फूड को इस्तेमाल करना, यूटिलाइज करके उसको एनर्जी में कन्वर्ट करना, that is process is known as the assimilation. And last but not the least, एक लास्ट का प्रोसेस होता है आपका जिसको हम लोग क्या करते हैं, बाहर भी निकालना पड़ेगा। जो चीज हम लोग खा रहे हैं दोस्तों उसका जो वेस्ट प्रोडक्ट बनेगा शरीर में उसको तो बाहर भी निकालना पड़ेगा। इतना बड़ा हम लोग का टंकी तो है नहीं एक हजार लीटर का कि भरते जाओ भरते जाओ भरते जाओ, जिंदगी भर नहीं भरेगा, हम लोग को बाहर निकालना पड़ेगा। तो हम जो भी खाते हैं हर दिन के हिसाब से, कोई एक दिन में कोई निकालता है, कोई कोई डेढ़ दिन में निकालता है, हर एक का प्रोसेस अलग होता है, कोई हाफ डे में ही लाइक निकाल देता है जाके, ठीक है ना, समझ रहे हो आप लोग। <coughs> तो ये जो इजेशन होता है दोस्तों, ये एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें ये सभी प्रोसेस के जो बचे हुए वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं वो आप क्या करते हो, थोड़ा देर के लिए स्टोर करते हो और उसको बाहर निकाल देते हो। That is the removal of the waste product from the body is known as the egestion. Clear है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ जिसका नाम है, ये तो आपने Nutrition in एनिमल्स के स्टेप्स पढ़ लिए। अब जो एनिमल्स के जो Nutrition का प्रोसेस है ना, इसमें देखा जाए ना तो बहुत सारे टाइप्स के Nutrition होते हैं। तो बेसिकली तीन टाइप होते हैं मेन मेन, होलोजोइक Nutrition होता है, सैप्रोफाइटिक Nutrition होता है, ठीक है, और पैरासिटिक Nutrition होता है। तो ये तीन बेसिक टाइप के अंदर अंदर भी टाइप्स है, तो वो क्या होता है वो स्टडी कर लेंगे तो हमारा ये जो चैप्टर है वो कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कि कौन कौन से टाइप के Nutrition एनिमल्स में प्रेजेंट है। ओके, तो सबसे पहले ये प्रोसेस को मैं रफ कर लेता हूं, स्टेप्स। उम्मीद करता हूं कि जितने भी स्टेप्स थे ये आपको समझ में आ गया होगा। बहुत ही बेसिक स्टेप्स थे और इसको याद रखना भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, और बहुत ज्यादा ईजी भी है। तो Nutrition in एनिमल्स, अब मैं पढ़ूंगा यहाँ पे types of nutrition in animals, ठीक है ना। चलो, <clears throat> टाइप्स ऑफ Nutrition एनिमल्स में चल रहा है हम लोग का Nutrition में, types of nutrition in case of animals, ठीक है। चलो, अब एनिमल्स में नॉर्मली जैसे कि मैंने आपको बोला कि यहाँ पे हमारे पास ना टोटल तीन टाइप होते हैं, तो बारी बारी से हम लोग पढ़ेंगे कि कौन कौन से तीन टाइप होते हैं। सबसे पहला जो टाइप का Nutrition एनिमल्स के केस में माना जाता है, जिसका नाम है दोस्तों होलोजोइक Nutrition, ठीक है। तो ये होलोजोइक Nutrition की अगर मैं बात करूं, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एंड बहुत ही सिंपल सा Nutrition प्रोसेस है। जैसे कि नाम से पता चल जाएगा आपको, होलोजोइक का मतलब क्या होता है कि जो भी उनके पास ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं उसका इस्तेमाल करके Nutrition में हेल्प करना। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे अगर मैं बात करूं, अमीबा जो होता है, सबसे छोटा ऑर्गेनिज्म ले रहा हूं मैं अमीबा, ठीक है, आप सभी ने सुना होगा अमीबा के बारे में। तो अमीबा के पास ना कोई स्पेसिफिक ऑर्गन नहीं होता। जैसे ह्यूमन बींग्स में क्या होता है, हमारे पास माउथ होता है, माउथ के बाद वो स्टमक में जाता है खाना, उसके बाद पेट होता है, स्टमक होता है, डाइजेशन होता है, फिर स्मॉल इंटेस्टाइन में जाता है, एब्जॉर्प्शन होता है, फिर लार्ज इंटेस्टाइन में जाता है, फिर एनस में जाता है एंड बाहर निकल जाता है बाद में। तो ये जो प्रोसेस है ये हमारे में होता है या फिर कुछ एनिमल्स में जो हायर एनिमल्स होते हैं उनमें होता होगा, लेकिन कोई भी छोटे ऑर्गेनिज्म में नहीं होता क्योंकि उनके पास कोई स्पेसिफिक ऑर्गन्स नहीं होता। लेकिन अमीबा में एक ऑर्गन होता है जिसको हम लोग बोलते हैं दोस्तों सुडोपोडिया, ठीक है, क्या बोलते हैं, सुडोपोडिया। तो सुडोपोडिया क्या करता है, उनके पास एक ऐसा ऑर्गन रहता है जो अपने जो खाने की चीजें होती है, जैसे कि छोटे छोटे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हो गए, बहुत ही सूक्ष्मदर्शी जीव जो होते हैं दोस्तों, उसको क्या करता है वो वहां से खाता है, यानी कि सुडोपोडिया से उसको एब्जॉर्ब करता है एंड सुडोपोडिया से ही वो क्या करता है, उसको रिलीज करता है, ठीक है। तो अमीबा में इस तरह से, से उसका क्या होता है, Nutrition प्रोसेस होता है। जो भी वो चीज खा रहा है, जैसे यूनिसेलुलर एनिमल्स होते हैं ना, जैसे कि आपको अमीबा ले लो, यूग्लेना ले लो, पैरामीशियम ले लो, ये सभी के सभी क्या होते हैं, अपने अंदर ही प्रोसेस करते रहते हैं। और ये एक, पहली बात तो ये एक ही सेल से बने होते हैं। ये जितने भी एनिमल्स मैंने नाम लिए, ये सब क्या होता है, यूनिसेलुलर होते हैं। यूनिसेलुलर का मतलब क्या होता है दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ एक सेल से बने हुए ऑर्गेनिज्म है, जिसको हम लोग यूनिसेलुलर बोलते हैं। तो इनके पास कोई स्पेसिफिक ऑर्गन होने का तो सवाल ही नहीं है ना, क्योंकि इतना छोटा सा तो वो ऑर्गेनिज्म है, एक यूनिसेलुलर या एक सेल का बना हुआ है, तो उसके अंदर कितने प्रोसेस होंगे। तो यहाँ नहीं ही जाने, इसका मतलब क्या होता है कि अमीबा जो होता है या फिर यूग्लेना, पैरामीशियम, ऐसे टाइप के ऑर्गेनिज्म सीधा सीधा जो भी लाइक उसके न्यूट्रिएंट्स होते हैं उसको एब्जॉर्ब करते हैं एक ऑर्गन से और उसी ऑर्गन से उसको रिलीज भी करते हैं एटमॉस्फेयर में। कुछ इंसेक्ट की भी बात करूंगा, होलोजोइक Nutrition में ये भी आ जाते हैं। जैसे कि कुछ इंसेक्ट होते हैं, आपको पता ही होगा कि जो इंसेक्ट होते हैं वो अपना अलग अलग पार्ट जो है इस्तेमाल करते हैं। खास करके अगर बात करूं, इंसेक्ट जो है माउथ पार्ट्स का इस्तेमाल करते हैं फॉर इंजेशन, यानी कि खाने के लिए अपने माउथ पार्ट का इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि एग्जांपल के तौर पे आपको बताऊं, यहाँ पे जैसे कि कॉकरोच हो गया या फिर ग्रास होपर होते हैं, ठीक है ना, कॉकरोच, कॉकरोच आपको पता ही है, ग्रास होपर्स होते हैं। इनके पास क्या होता है ना, एक स्पेसिफिक माउथ नहीं होता है, ठीक है। ये लोग क्या करते हैं, अपना जॉ का इस्तेमाल करते हैं। जबड़ा जैसा कुछ चीज होता है, आपने देखा होगा, छोटा सा ऐसा निकला रहता है, ऐसा जबड़ा जैसा चीज होता है। आपने अगर ध्यान से किसी कॉकरोच को देखा होगा, आपके घर में अगर होंगे तो जरूर देखना। ग्रास होपर्स तो नॉर्मली मिलते नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आप ग्रास होपर्स को भी ध्यान से देखोगे तो उनका माउथ जो होता है ना, क्या होता है, एक जॉ जैसा, यानी कि जबड़ा कैसा रहता है किसी का, तो जॉ जैसा क्या होता है, माउथ पार्ट होता है, और उसी से वो लोग क्या करते हैं, फूड को अपने अंदर लेते हैं और फिर उनका जो प्रोसेस होता है Nutrition करने का वो इस्तेमाल होता है। फिर ऐसे ही बटरफ्लाइज जो होते हैं, बटरफ्लाई क्या करते हैं, फ्लावर्स वगैरह में बैठने के बाद वो लोग क्या करते हैं, सक करते हैं, यानी कि उनके पास जो होता है ना, एक तरीके से ट्यूब जैसा स्ट्रक्चर होता है, ठीक है ना, ट्यूब जैसा एक स्ट्रक्चर होता है, उनके माउथ पे लगा होता है ट्यूब जैसा, जिससे वो लोग फूल पे बैठ के उसका रस जो होता है वो चूसते हैं, ठीक है। तो वो उनका Nutrition का तरीका अलग है। फिर मॉस्किटो जो मच्छर होते हैं ना, मॉस्किटो, तो आपको पता ही है मॉस्किटो के पास क्या होता है, एक सुई होता है, नीडल, ठीक है ना, N double E D L E, needle जैसा शेप होता है उनके पास। तो वो नीडल, या फिर एक और चीज होता है मॉस्किटो के अलावा बेडबग, खटमल जिसको बोलते हैं ना, बेडबग, खटमल, खटमल आपने सुना होगा, गांव वगैरह के खाट वगैरह पे अक्सर होते हैं, यहाँ पे तो शहरों में तो नहीं होते, लेकिन फिर भी मॉस्किटो बेड बग्स के पास क्या होता है, नीडल्स जैसे, सुई जैसे क्या होते हैं उनके पास माउथ होता है, जिसके वजह से वो क्या करते हैं, किसी भी ऑर्गेनिज्म के ऊपर बैठते हैं और उसमें से नीडल अंदर डाल के और वो लोग ब्लड को सक कर लेते हैं। तो ब्लड उनके लिए खाना है, जैसे हमारे लिए हम खाना खाते हैं वैसे उनके लिए वो खाना क्या है, ब्लड है। तो इस तरह से क्या करते हैं वो लोग अपना ट्यूब जैसा माउथ जो होता है, नीडल जैसा माउथ होता है, उससे अपना ब्लड को सक करते हैं और उससे ही अपना वो लोग पेट भरते हैं और Nutrition को लेते हैं। तो ये सभी चीज क्या हो गया, होलोजोइक Nutrition में आ जाता है, यानी कि तरीका है। होलोजोइक Nutrition का मतलब क्या होगा, एक ऐसा तरीका है जिसमें अलग अलग ऑर्गेनिजम्स अपने अलग अलग बॉडी पार्ट्स का इस्तेमाल करते हैं और उसी के हेल्प से वो लोग अपना जो Nutrition है वो ले पाते हैं, ठीक है। अब इसके अलावा भी देखा जाए तो Nutrition जो होता है ना, वो टाइप्स ऑफ एनिमल्स के ऊपर भी फर्क पड़ता है। जैसे कि ह्यूमन बींग्स है तो वो कुछ और तरीके से खाते हैं, एनिमल्स है दूसरे वाले तो कुछ और तरीके से खाते हैं, तो इनका कैटेगरी बना हुआ है, यानी कि according to the type of food, जो भी वो लोग फूड खाते हैं तो एनिमल्स जो होते हैं ना वो भी उनका भी क्लासिफिकेशन हुआ है। तो क्लासिफिकेशन किस तरह हुआ ये हम लोग आपको बताएंगे यहाँ पे, तो ध्यान से देखिएगा, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज होने वाला है आप लोग के लिए। तो किस प्रकार एनिमल्स का क्लासिफिकेशन होता है अकॉर्डिंग टू द फूड, जो भी वो लोग फूड खाते हैं उसके हिसाब से एनिमल्स का क्लासिफिकेशन कैसे होता है। <clears throat> तो हेडिंग डाल देते हैं, that is classification of animals, classification of animals according to their food, according to their food, यानी फूड जो वो लोग खाते हैं उसके हिसाब से कैसे एनिमल्स का क्लासिफिकेशन होता है वो हम लोग को स्टडी करना है। तो ध्यान से देखिएगा, ये चीज आपको बहुत इजी लगेगा और ये आपने पहले भी पढ़ा हुआ है, ठीक है, तो इसके लिए थोड़ा और इजी लगेगा आपको। क्या पढ़ा है आपने कि सबसे पहला जो टाइप, मैं अगर मैं बोलूं सबसे पहला टाइप का क्लासिफिकेशन बोलूं तो वो होता है हर्बीवरस, यानी कि एक ऐसे एनिमल होते हैं जिसको हम लोग हर्बीवरस बोलते हैं। क्यों हर्बीवरस बोलते हैं? क्योंकि ये ऐसे एनिमल होते हैं जो वेज खाते हैं। वेज मतलब क्या होता है, प्लांट्स को खाएंगे, ग्रास को खाएंगे, ये सभी चीज को खाएंगे, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, हर्बीवरस एनिमल बोलेंगे, हर्ब्स को खाते हैं। तो जैसे कि हम लोग में एनिमल, हाँ, ह्यूमन बीइंग में भी क्या होता है, एक वेजिटेरियन होता है, एक नॉन वेजिटेरियन होता है। एक वेजिटेरियन मतलब सिर्फ और सिर्फ क्या खाता है, प्लांट से मिलने वाली चीजें, चावल दाल गेहूं ये सब प्लांट से मिलता है तो वही खाते हैं। तो वैसे ही एनिमल्स में भी क्या होते हैं, हर्बीवरस, यानी कि कुछ ऐसे जीव होते हैं, कुछ ऐसे एनिमल्स होते हैं जो सिर्फ और सिर्फ प्लांट्स को ही खाते हैं, यानी प्लांट से बनी हुई चीजों को ही खाते हैं। That's why it is called as the herbivorous. लेकिन इसमें भी कुछ कैटेगरीज होते हैं, जैसे कि अगर मैं बात करूं, कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जो सिर्फ और सिर्फ क्या खाते हैं, फ्रूट्स खाते हैं। तो अगर कुछ एनिमल्स फ्रूट्स खाएंगे ना तो उसको बोलेंगे फ्रूटोवियर्स, ठीक है, <clears throat> फ्रूटवर्स, ठीक है, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, फ्रूटवर्स बोलेंगे, फ्रूगी वर्स बोलेंगे, सॉरी माफ कीजिएगा मुझे, फ्रूगी वर्स, ठीक है ना, फ्रूगी वर्स बोलते हैं। जैसे हर्बीवरस है ना, तो हर्ब्स खाने वाले हर्बीवरस है, वैसे इसके अंदर भी कैटेगरी है, फ्रूट्स खाने वाले को फ्रूगी वर्स बोलेंगे। फिर जो सीड खाते हैं, सीड, उसको ग्रैनीवोर्स बोलते हैं। जो सीड्स खाते हैं ना, बीज वगैरह खाते हैं किसी के, तो उसको क्या बोलते हैं, ग्रैनीवेयर्स। तो ऐसे अलग अलग नाम है, ये आप लोग याद रख लोगे तो हो सकता है आपके फिल इन the blanks वगैरह में पूछेगा तो आपको ये चीज हेल्प मिल जाएगा, ठीक है। तो बहुत सारे ग्रेजिंग एनिमल है, कुछ चरने वाले, इसको ग्रेजिंग एनिमल्स बोलते हैं, ठीक है ना। तो ये पहला कैटेगरी हो गया जिसका हम लोग का नाम क्या था, हर्बीवरस, यानी कि सिर्फ और सिर्फ प्लांट्स वाली चीजें खाने वाले एनिमल्स। अब दूसरा कैटेगरी आप सभी को पता है जिसको हम लोग बोलते हैं कार्निवरस। कार्निवरस यानी मांस खाने वाले जीव, यानी दूसरे जानवर को मारने के, मार के खाने वाले जीव, जिसमें बेस्ट एग्जांपल है लायन, टाइगर। ओके, लेकिन इसमें भी कुछ स्टडी करना है हम लोग को। क्या स्टडी करना है कि जो एनिमल्स अपने खाने के लिए, अपने Nutrition के लिए किसी और जानवर के ऊपर जब डिपेंडेंट रहते हैं ना, तो उस कैटेगरी को हम लोग क्या बोलते हैं, कार्निवरस बोलते हैं। तो there are so many examples, even human beings are also carnivorous, लेकिन हम लोग कार्निवरस में नहीं आते। एक और दूसरा कैटेगरी है वो मैं बताऊंगा आप लोग को, ठीक है। लेकिन कार्निवरस का डायरेक्टली अगर देखा जाए तो वो फूड के लिए कोई घास पत्तियां वगैरह तोड़ के नहीं खाएंगे, वो ऐसे एनिमल्स होते हैं जो इंतजार करते हैं कि कोई दूसरा जानवर वो घास वगैरह खाए, उसके अंदर वो एनर्जी आ जाए, ताकि ये जानवर वो जानवर को मार के खा जाए। जैसे लायन टाइगर क्या करते हैं, डियर का इंतजार करते हैं, तो डियर जो होते हैं, हिरन वगैरह होते हैं, वो लोग क्या करते हैं, घास वगैरह खाते हैं, उसके अंदर एनर्जी आ जाती है, तो वो क्या करते हैं टाइगर लोग, वो डियर को सीधा मारते हैं और उसको खाते हैं ताकि उनके अंदर उसका एनर्जी आ जाए, यानी Nutrition आ जाए, ठीक है। और ऐसे टाइप के एनिमल्स को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रीडेटर्स भी बोलते हैं, ठीक है ना। ऐसे टाइप के एनिमल्स को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रीडेटर्स, यानी शिकारी जीव। प्रीडेटर्स का मतलब होता है शिकारी, शिकार करके खाने वाले जीव जो होते हैं उसको क्या बोलते हैं हम लोग एक तरीके से कार्निवरस। और तो एक टाइम पे हम लोग बोलते हैं कि कार्निवरस जो है वो हर्बीवरस एनिमल को खा सकते हैं, करेक्ट है। हर्बीवरस में क्या होते हैं, रैबिट, काउ, बफेलो, डियर, ये सब जो एनिमल्स होते हैं। और ये कार्निवरस में टाइगर, लायन, लेपर्ड, चीता, ये सब क्या करते हैं, हर्बीवरस वाले एनिमल्स को खाते हैं। और इसमें एक और कैटेगरी आता है इंसेक्टिवरस। कुछ ऐसे भी एनिमल्स होते हैं जो इंसेक्ट को मार के खाते हैं, तो उसको इंसेक्टिवरस बोलेंगे। जैसे फ्रूट्स खाने वाले फ्रूगीवरस हो गए, सीड खाने वाले ग्रैनीवरस हो गए, वैसे ही जो प्रीडेटर्स होते हैं जो कार्निवरस में आते हैं लेकिन वो सिर्फ और सिर्फ इंसेक्ट को खाते हैं, जानवर को नहीं खाते, वो इंसेक्ट को खाते हैं, लेकिन फिर भी तो नॉनवेज ही हो गया ना, तो उसको हम लोग इंसेक्टिवरस बोलेंगे। थर्ड कैटेगरी की अगर मैं बात करूं जिसको हम लोग बोलते हैं ऑमनीवरस, क्या बोलते हैं, ऑमनीवरस। तो ऑमनीवरस की बात करें, ये बेस्ट एग्जांपल है ह्यूमन बींग्स के लिए, क्योंकि एक ऐसे जानवर का भी कैटेगरी होता है जो वेज भी खा सकता है, जो नॉन वेज भी खा सकता है, यानी कि आप प्लांट्स के बने हुए चीज, चावल, दाल, गेहूं, घास, पत्तियां, ये सब भी खा सकते हैं अगर टेक्निक का फॉलो किया जाए तो। और हम जानवर को भी, किसी को भी मार के पका के खा सकते हैं, because we have the talent. तो ऐसे कैटेगरीज जो होते हैं जो अपना फूड जो होता है प्लांट से भी हासिल कर पाते हैं, एनिमल से भी हासिल कर पाते हैं, तो ऐसे टाइप के एनिमल्स को ऑमनीवरस कहा जाता है। बेस्ट एग्जाम्पल है ऑमनीवरस का, जैसे कि हम लोग को पता है human beings are the best example. लेकिन इसके अलावा भी बात किया जाए तो मंकी जो होते हैं, बंदर, चिंपांजी, ये सब हमारे ही एंसेस्टर है, ठीक है ना। चिंपांजी ये सब हमारे पूर्वज है ना, बंदर, चिंपांजी, गोरिल्ला, ये सब हमारे पूर्वज है, हम उसी से बन के आए हैं। तो ऑब्वियसली ये जितने भी कैटेगरी के लोग होंगे ये सभी के सभी ऑमनीवरस होंगे, यानी दोनों खाने वाले जीव, ठीक है। अगला बात करेंगे फोर्थ कैटेगरी जो कि होता है स्कैवेंजर्स। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज होता है हमारे इन्वायरमेंट के लिए। स्कैवेंजर्स की बात करें, कुछ ऐसे यहाँ पे जीव होते हैं, कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं जो अपना फूड कोई मरे हुए चीज में खाते हैं, जैसे कि आ, कुछ डेड बॉडी है, किसी, किसी की डेथ हो गई, कोई एनिमल है मर गया है, तो उसको, उसकी लाश को खाने वाले जो ऑर्गेनिज्म होते हैं, कुछ एनिमल्स होते हैं, आपने अभी समझ ही गए होंगे कि मैं किसकी बात कर रहा हूँ। मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों जैसे कि ईगल हो गए, वल्चर्स हो गए, कुछ ऐसे होते हैं ना। तो बेस्ट एग्जाम्पल है ईगल्स, ठीक है ना, गिद्ध वगैरह होते हैं, वल्चर्स होते हैं, ठीक है, चील, वल्चर्स, ये सब कुछ ऐसे एनिमल्स होते हैं, है तो बर्ड्स लेकिन एनिमल्स में काउंट किया जाता है। तो ऐसे कुछ एनिमल्स है जो डेड डिकेड ऑर्गेनिक मैटर, यानी कि सड़ी हुई लाश, सड़ी हुई चीजें, ये सब चीज को अगर खाते हैं तो वो टाइप के एनिमल्स को हम लोग स्कैवेंजर्स बोलते हैं, ठीक है ना। कौवा भी होता है इसमें, क्रो, हाइना होता है, एक लोमड़ी जैसा दिखने वाला एक जानवर होता है, हाइना बोलते हैं उसको, हाइना, ठीक है ना, लोमड़ी जैसा दिखता है लेकिन वो लोमड़ी अलग होती है, फॉक्स, तो ये हाइना वो भी वैसे ही दिखता है। तो ये सभी जानवर क्या आ गए, ये डेड डिकेड मतलब सड़ी हुई लाश वगैरह सबको खाते हैं, ताकि वो उल्टा अच्छा ही है ना यार, हमारा एनवायरनमेंट क्लीन होता है, तो ये सभी चीज को खाते हैं, इसके लिए इसको स्कैवेंजर्स बोलते हैं। और फिर नेक्स्ट की अगर मैं बात करूं, जो कि लास्ट कैटेगरी है हमारा होलोजोइक Nutrition का क्लासिफिकेशन जो हम लोग कर रहे हैं, इसका लास्ट कैटेगरी जो मानते हैं हम लोग वो है डिकम्पोजर्स। तो डिकम्पोजर्स का मतलब क्या होता है, नाम से आपको पता चल जाएगा, डिकम्पोजर्स है तो ये डिकम्पोज करने के लिए काम आएगा। डिकम्पोज करना यानी सड़ी हुई चीज को खा के खत्म कर देना। जैसे कि कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो होते हैं ना छोटे छोटे, आपने देखा होगा बहुत सारे लाश वगैरह गिरे रहते हैं, तो उसको जो डायरेक्टली खाते हैं वो तो समझ में आता है कि ये वाले एनिमल्स हो गए, ईगल वल्चर वगैरह हो गए, लेकिन जो हमें दिखता भी नहीं और धीरे धीरे वो उसको अंदर से ही खाते लगते हैं, तो वो छोटे छोटे क्या होते हैं, फंगस, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं, ये क्या करते हैं, वो बॉडी को सड़ा के खत्म कर देते हैं। डेड बॉडीज जो होती है पड़ी हुई रहती है, या फिर कोई भी चीज ऑर्गेनिक चीज होती है जैसे लकड़ियां वगैरह, ये सब चीज के ऊपर बैठते हैं, हमें पता भी नहीं चलता और उसको खा के अंदर से ही खोखला बना के सड़ के सड़ा के खत्म कर देते हैं। तो that process, that animals is known as the decomposers. तो ये जितने भी टाइप के हमने कैटेगरीज पढ़ी, ये सभी के सभी नेचर के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ताकि हमारा जो इन्वायरमेंटल बैलेंस है, जो हमारा फूड सिस्टम है, फूड चेन जिसको बोलते हैं, वो बैलेंस रहेगा, तो ये हमारे लिए अच्छा हो जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया रहेगा। चलते हैं अगले टाइप की तरफ। ये था हमारा पहला होलोजोइक Nutrition, आपको समझ में आ गया रहेगा। अब दो टाइप और बचा है, छोटे छोटे हैं, उसको भी कंप्लीट कर देंगे ताकि आपका चैप्टर भी कंप्लीट हो जाए। तो होलोजोइक Nutrition उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गया रहेगा। अगला जो टॉपिक है वो है आपका सैप्रोफाइट Nutrition, ठीक है। तो ये क्या होता है हम लोग डिस्कस करेंगे, लेकिन इसके पहले मैं बोर्ड को रफ कर देता हूं ताकि आप लोग <clears throat> को क्लियर हो जाए। एंड दोस्तों जो भी मैं लिखाता हूं उसको आप अपने नोटबुक में नोट डाउन भी कर सकते हो ताकि आप लोग को नोट्स मिल सके। अदरवाइज आपके पास अपना जो बुक है उससे भी आप फॉलो कर सकते हो, बहुत सारी चीज वहां पे भी मिल जाएगी आप लोग को, तो कोई भी परेशानी नहीं होगी। सेकंड टाइप का Nutrition जो कि हम लोग को पढ़ना है वो है आपके लिए सैप्रोफाइटिक Nutrition. सैप्रोफाइट बोल सकते हो, सैप्रोफाइटिक बोल सकते हो, जो भी आपको बोलना है आप बोल सकते हो, सैप्रोफाइटिक Nutrition. तो नॉर्मली क्या होता है, कुछ ऐसे भी ऑर्गेनिज्म होते हैं, अगर मैं बात करूं, ठीक है ना, कुछ ऐसे भी Nutrition होते हैं सैप्रोफाइटिक, यहाँ पे सैप्रोजोइक मैंने नाम रखा है, ठीक है, सैप्रो सैप्रोजोइक Nutrition. तो सैप्रोजोइक Nutrition की बात करें, कुछ ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म या फिर कुछ ऐसे छोटे छोटे इंसेक्ट या फिर कुछ ऐसे यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म जो होते हैं वो डेड बॉडी के ऊपर बैठते हैं, ठीक है, और उसमें से जो भी एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स होता है उसको खाली एब्जॉर्ब करते हैं, उसको खा के सड़ा के खत्म नहीं करते हैं, लेकिन उसमें से जो भी एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स होता है, जैसे कि कुछ एनिमल्स आपने देखा होगा, चींटियां, एंट्स, स्पाइडर, ठीक है ना, स्पाइडर्स हो गए, आ, क्या बोलते हैं स्पाइडर को हिंदी में, मकड़ी, मकड़ी बोलते हैं <laughs> स्पाइडरमैन याद आ गया, ठीक है, स्पाइडर्स हो गए, ठीक है, एंट्स हो गए। फिर आ, आपका एक बहुत ही कॉमन सा आ, जो होता है दोस्तों, जिसको हम लोग बोलते हैं हाउस फ्लाई, मक्खियां बोलते हैं हम लोग नॉर्मली हमारे घर में भी घूमते रहते हैं मक्खियां, हाउस फ्लाइज। ये बहुत खतरनाक चीज़ है यार, इससे बच के रहा करो, नहीं तो बीमारी फैलती है इससे, ठीक है। तो हाउस फ्लाइज जो होती है ना, ये सभी चीज़ और भी बहुत सारे होते हैं, लेकिन आ, आप अगर ये चीज़ को देखोगे ना, ये तीनों टाइप के जो इंसेक्ट है या फिर मैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म बोलूँ, जो भी इसको नाम देना आप देखोगे तो कुछ ऐसी चीज़ें अगर आपके आसपास है, जैसे कि आपने कुछ कचरा फेंका है, उसमें कुछ कहीं पे बहुत सारे एनिमल छोटे छोटे होते हैं, चूहा हो गया, कैट, डॉग्स वगैरह, सड़क के किनारे कभी एक्सीडेंट हो जाता है तो वो आपको मरे हुए दिखते हैं, ठीक है। तो ये कुछ ऐसे चीज़ें होती हैं, क्योंकि इसके पहले जो हमने डिस्कस किया ईगल्स वगैरह वो सब तो खाते हैं, लेकिन वो पूरा खा के खत्म करते हैं क्या नहीं, जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो तो अंदर से उनको खाते रहते हैं, लेकिन इसके अलावा भी कुछ ऐसे एनिमल होते हैं जो उनके ऊपर बैठे होते हैं। आपने देखा होगा कि कुछ भी सड़ी हुई चीज के ऊपर मक्खियां जरूर से आपको देखने मिलेगी, चींटियां जरूर से देखने मिलेंगी, हो सकता है स्पाइडर्स भी आपको देखने मिले होंगे, लेकिन सबसे ज्यादा हाउस फ्लाई और एंट ये आपको सबसे ज्यादा देखने मिला होगा। तो वो क्या करते हैं, वो अपने जो ट्यूब होता है उनके पास, जो उनके पास माउथ जो होता है वो ट्यूब से सक करते हैं ना, जैसे मॉस्किटो सक करता है वैसे ये लोग क्या करते हैं, अपने माउथ से जो ट्यूब जैसा स्ट्रक्चर होता है उससे सक करते हैं। क्या सक करते हैं वो लोग, सक करते हैं जो भी एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स उसके अंदर प्रेजेंट है, जो भी Nutrition न्यूट्रिएंट्स जो भी उसके अंदर प्रेजेंट है, क्योंकि देखो लाश जो है या फिर जो भी सड़ी हुई चीज है वो अभी भी खत्म नहीं हुई है, सड़ रही है, यानी कि कुछ ना कुछ अमाउंट में उसके अंदर भी कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट्स कुछ ना कुछ तो होगा। तो वो बचे हुए चीज को भी वो लोग क्या करते हैं, ये एब्जॉर्ब कर लेते हैं अपने अंदर और उसी से उनको Nutrition यानी ताकत जो है वो मिल जाता है। तो ऐसे टाइप के चीज जो होते हैं एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स, वो भी कौन से फॉर्म में होते हैं, लिक्विड के फॉर्म में होते हैं, पानी जैसे तरल फॉर्म में हो जाते हैं। सॉलिड चीज नहीं खाते हैं कि सीधा मांस लेके खा गए जैसे हम चिकन खाते हैं, वैसा नहीं खाते हैं वो लोग, सीधा लिक्विड जो भी उसके अंदर लिक्विड जो पानी जैसा जम जाता है ना, वो चीज को सक करते हैं, एब्जॉर्ब कर लेते हैं। तो ये जो टाइप के Nutrition होते हैं ना, इसी को हम लोग बोलते हैं सैप्रोजोइक Nutrition. क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं सीधा आखिरी टॉपिक की तरफ, जो हमारा थर्ड टाइप ऑफ Nutrition है और हमारे इस चैप्टर का भी आखिरी Nutrition, जिसका नाम है पैरासिटिक Nutrition. नाम से ही पता चल जाएगा कि ये Nutrition में क्या होने वाला है, ठीक है। तो देखते हैं इसको भी और खत्म करते हैं हमारा ये चैप्टर, ठीक है। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को ये चैप्टर काफी अच्छा लगा होगा एंड ये हमारा इसी के साथ चौथा चैप्टर भी खत्म हो जाएगा। आगे की बात मैं बोलता हूं, लेकिन इसके पहले थर्ड जो टाइप का Nutrition है जिसका नाम है, क्या नाम है दोस्तों, पैरासिटिक ना। तो parasitic nutrition, parasitic parasitic nutrition, ठीक है। तो क्या होता है पैरासिटिक Nutrition? नाम से ही देखो, पैरासिटिक यानी पैरासाइट। तो पैरासाइट का मतलब क्या होता है, दूसरे के ऊपर बैठ के खाने वाले जानवर। जानवर मतलब छोटे छोटे होंगे, ऑर्गेनिज्म जिसको हम लोग बोल सकते हैं, ऐसे टाइप को पैरासिटिक बोलते हैं। तो some animals depend upon the animals of other food, other animals के अपने खाने के लिए वो लोग डिपेंडेंट रहते हैं और वो क्या करते हैं, कोई भी दूसरे जानवर के ऊपर बैठ के स्किन के ऊपर बैठ के, या तो उसके अंदर रह के, मतलब कोई भी जानवर है उसके ऊपर बैठ जाएंगे और उसको चूसते रहेंगे, उसमें से ब्लड चूसेंगे या फिर जो भी न्यूट्रिएंट्स है उसको चूसेंगे, या फिर किसी और जानवर के अंदर चले जाएंगे, शरीर के अंदर रहेंगे वो लोग जाके एंड वो अपना काम करते रहेंगे और अपना Nutrition लेते रहेंगे। तो ऐसे टाइप के एनिमल्स को पैरासिटिक Nutrition, पैरासाइट बोलते हैं और पैरासिटिक Nutrition वो लोग फॉलो करते हैं। क्लियर है? अब इसमें भी दो कैटेगरी होते हैं, ठीक है ना। पैरासिटिक Nutrition तो आपको समझ में आ गया, पैरासाइट से दूसरे को खाने वाले हैं, यानी दूसरे जानवर के ऊपर अपने खाने के लिए डिपेंडेंट होने वाले। लेकिन इसमें दो तरीके के पैरासाइट्स होते हैं और पैरासिटिक Nutrition होता है। एक होता है आपका endo parasitic nutrition, endo parasitic nutrition, और दूसरा होता है एक्टो, <coughs> एक होता है एक्टो पैरासिटिक Nutrition. ये दो टाइप के Nutrition आप पढ़ लोगे तो आपका ये पूरा चैप्टर जो है खत्म हो जाएगा। तो एंडोपैरासाइट्स नाम से ही पता चल जाता है, एंडो का मतलब होता है अंदर, यानी कि ये ऐसे टाइप के ऑर्गेनिज्म इसके अंदर होंगे जो किसी भी बॉडी के, किसी भी हो सकता है, चाहे वो ह्यूमन बीइंग हो चाहे वो कोई दूसरा एनिमल हो, उनके अंदर प्रेजेंट होते हैं। बहुत छोटे छोटे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं और वो उसके अंदर से जो भी एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स है उसको क्या करते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं। तो जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर बताया जाए कि आपने देखा होगा कि टेप वॉर्म और राउंड वॉर्म, ठीक है ना, एंडोपैरासाइट की मैं बात कर रहा हूं। हमारे शरीर के अंदर इंटेस्टाइन होता है, तो टेप वॉर्म यानी कि टेप जैसे दिखने वाले छोटे छोटे कीड़े होते हैं, राउंड वॉर्म्स होते हैं, ये हमारे शरीर के अंदर प्रेजेंट होते हैं। कहां पे? पेट में प्रेजेंट रहेंगे या फिर इंटेस्टाइन में, अतड़ियों में प्रेजेंट होते हैं। आपने सुना होगा ना कि कभी कभी हम लोग का पेट खराब होता है तो डॉक्टर हमें कीड़े मारने की दवाई देते हैं। कौन से कीड़े? अंदर के कीड़े मारने की दवाई, टैबलेट्स होते हैं, जो हम लोग बोलते हैं ना कभी पेट में कीड़े हो गया, कुछ हमें बहुत सारे प्रोबायोटिक ड्रिंक्स पीने पड़ते हैं, तो वो जो कीड़े होते हैं ना, ये होते हैं टेपवर्म्स और राउंड वर्म। तो ये कुछ ऐसे कीड़े होते हैं, बहुत छोटे होते हैं, हम लोग को दिखाई भी नहीं देंगे, होंगे भी तो इतने बड़े बड़े होंगे, उससे ज्यादा नहीं होंगे। तो वो हमारे शरीर के अंदर रहते हैं और जो भी हम खाते हैं उसी में से वो न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब करके अपना शरीर का पेट भरते हैं। लेकिन जब इसके तादाद ज्यादा हो जाती है, जो हमारे अंदर बहुत ज्यादा कीड़े हो जाएंगे, तो हमें बीमार पड़ सकते हैं, हमारी हो सकता है इंटेस्टाइन खराब हो जाए, बहुत पेट दर्द भी होता है, तो ये सब बीमारियां होती है। ये हम लोग को अभी नहीं पढ़ना है, लेकिन मेन बात यह है कि मैं बोल रहा हूं कि एंडोपैरासिटिक Nutrition में कुछ ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म, कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स प्रेजेंट होते हैं किसी भी शरीर के अंदर, जैसे ह्यूमन बॉडी में टेपवर्म राउंडवर्म प्रेजेंट होते हैं, और जो कि वो क्या करते हैं, वहां से Nutrition को एब्जॉर्ब करते हैं। तो ये जो टाइप का Nutrition है इसको बोलेंगे endoparasitic nutrition. And last but not the least, ectoparasitic nutrition की अगर मैं बात करूं, इसमें कुछ ऐसे टाइप के ऑर्गेनिज्म होते हैं जो किसी के शरीर के ऊपर, एंडो मतलब अंदर था तो एक्टो मतलब ऊपर रहेगा। जैसे कि आपने देखा होगा बग्स, जो छोटे छोटे कीड़े होते हैं, बग्स होता है, आ, लाइस बोलते हैं, लाइस क्या बोलते हैं लाइस को हम लोग आ, एक तरीके से आप बोल सकते हैं जू बोलते हैं ना, बालों में जू हो जाती है तो लाइस बोलते हैं उसको, ठीक है ना। तो ये सब टाइप के कुछ एनिमल्स होते हैं, ठीक है। बेड बग्स हो गए, खटमल जिसको बोलते हैं बेड बग, ये भी किसी के ऊपर जाके चिपक जाते हैं और खून चूसते रहते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट लीच, ठीक है ना, लीच आपने जोंक बोलते हैं, जोंक किसी के शरीर के ऊपर चिपक जाता है, लंबे लंबे ऐसे ब्लैक कलर के रहते हैं, चिपक जाता है। आपने काउ बफेलो के ऊपर देखा होगा, हमेशा चिपके रहते हैं और उसमें से खून चूसते रहेंगे, उसका Nutrition को इस्तेमाल करते रहेंगे और अपना पेट भरते रहेंगे।
और काउ बफेलो को पता भी नहीं चलता क्योंकि वो बड़े जानवर है, ठीक है। तो ऐसे टाइप के Nutrition को हम लोग बोलते हैं ectoparasitic nutrition. Examples are this. Clear है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों। तो यही था दोस्तों हमारा सेकंड सॉरी थर्ड टाइप का Nutrition जिसका नाम था पैरासिटिक Nutrition. क्लियर है? तो इसी के साथ हमारा ये जो चैप्टर है वो होता है समाप्त दोस्तों। तो आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूं कि हमारा ये पूरा चैप्टर एंड आज का Lecture video आपको अच्छा लगा होगा एंड समझ में आ गया होगा। तो आज के लिए इतना ही, जल्द मिलेंगे हमारे अगले साइंस के लेक्चर में जिसमें आपके लिए और भी ऐसे ही बेहतरीन टॉपिक्स की शुरुआत करेंगे। तो अभी सीधा हम लोग जंप करेंगे चैप्टर नंबर 16, जो कि हम लोग का आगे का पार्ट बाकी है, 16, 17, 18, 19 बाकी है, तो उसको भी कंप्लीट करा देंगे ताकि आप लोग का पोर्शन भी जल्द से जल्द कंप्लीट हो जाए। तो बस बने रहिए हमारे साथ, बहुत सारे चैप्टर्स अपलोड हो चुके हैं, मैथ्स का 95% सिलेबस कंप्लीट हो गया है, बस ज्यादा नहीं 3 से 4 लेक्चर में आपका पूरा मैथ्स कंप्लीट हो जाएगा, साइंस भी कंप्लीट होने वाला है। तो बस बने रहिए, और क्या चाहिए आप लोग को, हमारा वीडियो ऐसे ही देखते रहिए। तो ये वीडियो और ये चैप्टर आपको कैसा लगा है प्लीज हमें कमेंट करके बताइएगा, अपनी राय और सजेशन जरूर से दीजिएगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, यूजफुल लगा है फ्रेंड्स, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग को फटाफट से शेयर कर देना। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को हिट कर देना ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.